ईवीएस पेडागोजी तो आपकी चल ही रही थी, लेकिन मैंने सोचा कि ईवीएस के कंटेंट के भी 10 क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएं डेली, ताकि पेडागोजी के साथ साथ जो आपके 15 नंबर कंटेंट के हैं ईवीएस के, वो भी पूरे आ जाएं आपके। क्योंकि जो हमारे ईवीएस पेडागोजी की वीडियोज़ हैं वो 12-13 डाल चुका हूँ, आप तो देख चुके होंगे, क्योंकि वहीं से आपका एग्जाम आने वाला है CTET का। नहीं देखा है तो देख लीजिए चैनल खोल के। ऐसे ही 15 नंबर आपके कंटेंट में भी पक्के हो जाएँ तो ये सीरीज़ चालू कर दी मैंने, तो इन्जॉय कीजिए। 10 क्वेश्चन आपके सामने आएंगे और कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर अटकेगा आपके एग्जाम में, तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आप काफ़ी सारी वीडियो शुरुआत से देखकर लास्ट तक नहीं देखते हो तो कई नंबर लूज़ कर चुके हो, और जिन लोगों के एग्जाम पास होते हैं, पूरे नंबर आते हैं, वो पूरी वीडियोस को पी जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि एक एक चीज़ यहाँ पर जो आएगी वो डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगी। और आपने बैक टू स्कूल की Android APP इंस्टॉल नहीं की है तो बहुत ज़्यादा घाटे में जा रहे हैं आप। 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट कर चुके हैं इंस्टॉल। हिंदी इंग्लिश में सारी चीज़ें अवेलेबल है, नोट्स से लेकर मॉक टेस्ट से लेकर पीडीएफ तक, जो एग्जाम में डायरेक्ट आएंगी 90% से ज़्यादा, और एग्जाम आपका क्लियर एकदम पक्का। सब्सक्रिप्शन लीजिए। पूर्व मान, प्रभात गर्ग, कीर्ति सचदेवा और कीर्ति किम्मी ने कल सब्सक्रिप्शन लिया। आप किस बात की देर कर रही हो, जल्दी से ले लो। और जैसा हमने आपको बताया वीडियो की शुरुआत में कि ईवीएस की ये पहली वीडियो है जो कंटेंट की है, जो क्वेश्चंस वाली है। इससे पहले आप लोगों को पेडागोजी करवाई जाती थी और उसमें आपने ज़बरदस्त जो है रिस्पॉन्स दिया। 13 वीडियोस लगातार दी मैंने। अब ये पहली वीडियो शुरू करते हैं। इन वीडियोस को भी आप प्यार करना, लाइक करना, शेयर करना। पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। द्रव में गैसों की घुलनशीलता, यानी कि लिक्विड्स के अंदर जो गैस होते हैं जब वो घुलते हैं तो क्या होता है? दाब, दाब बढ़ने पर बढ़ती है, दाब बढ़ने पर कम होती है, तापमान बढ़ने पर कम होती है, तापमान में किसी भी परिवर्तन से अप्रभावित रहती है। Solubility of gases in liquid increases on increasing the pressure, दाब बढ़ाने पर बढ़ती है, दाब बढ़ाने पर बढ़ती है। ऐसा क्यों है अगर मैं आपसे पूछूं? क्योंकि दाब बढ़ने पर जो गै-, गैसों के जो अणु है, जो एटम्स है, वो एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और उनकी घुलनशीलता जो है बढ़ जाती है। तो आंसर ए होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, एक विषमांग मिश्रण जिस, जिसमें विलय कण नहीं घुलते हैं लेकिन निलंबित रहते हैं, क्या कहलाता है? ए, ए हेट्रोजीनियस मिक्सचर। विषमांग का मतलब होता है heterogeneous mixture in which the solute particles do not dissolve but remain suspended. निलंबित का मतलब है सस्पेंडेड। उसको क्या बोलते हैं? उसको आप सस्पेंशन बोलेंगे, निलंबन बोलेंगे आप। उसको क्या बोलेंगे? निलंबन, सस्पेंस, सस्पेंशन। देखिए, एक निलंबन एक विषमांगी मिश्रण होता है, आपको याद रखना है। यानी कि जो सस्पेंशन जो होता है आपका, वो एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है जिसके विलय कण नहीं घुलते हैं, बल्कि पूरे मध्यम में निलंबित रहते हैं, यानी कि पूरे सॉल्यूशन में घूमते रहते हैं। पानी के अंदर अगर आप रेत मिलाओगे क्या वो घुल जाएगा? नहीं घुलेगा, पूरे पानी में घूमता रहेगा। और ये जो सस्पेंडेड जो ये पार्टिकल्स होते हैं आप नंगी आंखों से देख सकते हो, जैसे कि आप उस रेत को पानी में जो है तैरते हुए नंगी आंखों से देख सकते हो। तो आंसर सी आएगा यहाँ पर। जबरदस्त क्वेश्चन होंगे दोस्त। कोंकणी किसकी भाषा है बताओ? कोंकणी, देखिए कोंकणी भारत आर्य भाषा शाखा से संबंधित है और कोंकणी भारत आर्य भाषा है जो भारत भारतीय यूरोपीय भाषा परिवार के अंदर आती है और ये भारत के पश्चिमी तट पर बोली जाएगी अगर आप ध्यान दें तो। और भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में जो 22 अनुसूचित भाषाएं हैं उनमें से एक है। और भारतीय राज्य गोवा की अधिकाधिक भाषा ये है, गोवा में बोली जाती है ये सबसे ज्यादा कोंकणी। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, विश्व में कृषि गतिविधियों में शामिल लोगों का प्रतिशत क्या है बताओ? वर्ल्ड के अंदर जो कृषि एक्टिविटीज में, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज में लगे हुए हैं कितने परसेंट लोग? पचास परसेंट लोग। कितनी तगड़ी ये बात है, कितना तगड़ा ये डाटा है कि हमारी इस पूरी पृथ्वी के ऊपर जितने भी व्यक्ति हैं उनका पचास परसेंट जो लगा हुआ है कृषि के अंदर ही लगे हुए हैं। चलिए, हमारे देश में भोजन के लिए बंद गोभी तथा मटर की मांग दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। यह हमारे देश में किस भाग से लाए जाते हैं बताइए? बंद गोभी और मटर, कैबेज एंड पी, बताओ आंसर क्या होगा? देखिए यूरोप से इंपोर्ट करते हैं हम बंद गोभी और मटर को, यूरोप से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश चंद्रमा पर चलने वाला पहला आदमी था। किसने चंद्रमा के ऊपर सबसे पहला कदम रखा? Neil Armstrong, Sunita William, Kalpana Chawla, Newton. बताइए आंसर क्या होगा? नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने। किसने दोस्त? नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने। ठीक है, 1969 में, अगर आपसे सन भी पूछे तो 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, भारत से नेपाल यात्रा करते समय भारतीय नागरिकों द्वारा किस प्रकार की वीजा शर्तों की आवश्यकता है? कोई वीजा नहीं। भारत से नेपाल जाते हुए आपको किसी तरीके का कोई वीजा की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि भारत और नेपाल के बीच में जो 1950 की शांति, 1950 की शांति और दोस्त, जो दोस्ती की संधि थी, उसके अनुसार दोनों देशों के बीच लोगों लोगों और वस्तुओं के स्वतंत्र आवाजाही के कारण नेपाल यात्रा करने के लिए भारत के जो नागरिक हैं उनके द्वारा वीजा की जरूरत नहीं है। शांति और दोस्ती की भारत नेपाल संधि एक द्विपक्षीय संधि है जो दोनों दक्षिण एशियाई पड़ोसियों के बीच जो है, जो राजनीतिक संबंध है उनको काफी अच्छा कर देती है। तो कोई वीजा की जरूरत आपको नहीं पड़ती है। चलिए अगला क्वेश्चन और ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग है कि भारत की जो समुद्री तट रेखा है कितने जिले स्थित है उन पर। अब देखिए स्टेट की बजाय जिले पूछे गए हैं आपसे।
देखिए, अगर मैं बात करूँ समुद्री तटीय रेखा की तो छियासठ जिले हैं वहाँ पर। कितने जिले? छियासठ। और भारत की तटरेखा के शहर विदेशों और भारतीयों के तटीय शहरों के अंदर के जहाज़ों के माध्यम से जो शिपमेंट है, जो व्यापार है, वो इन छियासठ जिलों से ही होता है, वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट है, उस श्रेणी का पता लगाएं जो भारत में सड़कों की प्रबंधन श्रेणी नहीं है। ओह, यानी कि find out the category which is not a management category of roads in India. ठीक है भाई, बता देंगे हम कि मैनेजमेंट कैटेगरी कौन सी है रोड्स की जो भारत में नहीं है। Border road, state highways, national highway या डिस्ट्रिक्ट हाईवे। देखिए, जिला राजमार्ग नहीं होते, डिस्ट्रिक्ट हाईवे नहीं होते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि सीमा सड़क, राज्य राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग और जिला सड़कें ये होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? सीमा सड़कें, राज्य राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग, ये सारी चीजें होती हैं। ठीक है, और ये उस श्रेणी का पता लगाए जो भारत में सड़कों की प्रबंधन श्रेणी नहीं है, क्योंकि जिला जिला राजमार्ग आएगा ना। बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, बीओडी का पूर्ण रूप क्या है? एबायोटिक ऑक्सीजन डिमांड नहीं, बायोटिक ऑक्सीडेशन डिमांड नहीं, बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन डिमांड नहीं, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बिल्कुल ठीक है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड वह शब्द है जिसका प्रयोग प्रदूषण स्तर को मापने के लिए किया जाता है बेसिकली, इसलिए यह प्रदूषण स्तर की स्थिति के बारे में वैज्ञानिकों के साथ साथ जनता को सतर्क करने के लिए भी सक्षम बनाता है ताकि आवश्यक कदम उठाए जा सकें। और ये जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है, इसको बायो केमिकल ऑक्सीजन डिमांड के नाम से भी आप जानते हैं, ये भी याद रखें। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option number D. तो आज की ये वीडियो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी इन वीडियोस में खासियत आपको यही दिखेगी कि आप लोगों के लिए जो कंटेंट होगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा। और ये हमारी जो वीडियो है, ये पहली वीडियो है सोशल स्टडीज़ की कंटेंट की, जिसके अंदर मैं 10 प्रश्न आपसे पूछता हूँ। तो इन 10 प्रश्नों वाली पेडागोजी की सीरीज़ को जैसे आपने फॉलो किया था, वैसे ही आप हमारी ये 10 प्रश्न जो पर्यावरण अध्ययन के कंटेंट के अंदर से मैं आपसे पूछ रहा हूँ, इनको भी आप फॉलो कीजिएगा। एक एक वीडियो को अब से फॉलो करना है आपको, चैनल को खोल के ऑल वीडियोस खोल लो, और दिन में मैं आपके लिए जो पाँच से छः वीडियोस देता हूँ उनको ज़रूर आप देखें। और हमारे चैनल पे एक ख़ास बात ये आपको मिलेगी कि सुपर टेट की तैयारी भी हमने शुरू कर दी।
तो आपको चूकना बिल्कुल नहीं है। और जो ऐप मैंने आपको बताई थी बैक टू स्कूल की हमारी, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और पहले कमेंट में भी मैं आपको कोशिश करूँगा देने की लिंक, तो आप इंस्टॉल ज़रूर करें। और मैं आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब्सक्रिप्शन ज़रूर ले। पूर्व मान, प्रभात गर्ग, कीर्ति सचदेवा और कीर्ति किम्मी, इन सभी ने जैसे सब्सक्रिप्शन लिया है, आप भी ज़रूर सब्सक्रिप्शन लें, ताकि आपके जो एग्ज़ाम क्लियर करने का जो सपना है वो बिल्कुल जो है साकार हो सके। क्योंकि ज़्यादातर एग्ज़ाम के अंदर जो चीज़ें आएंगी वो हमारे बैक टू स्कूल के जो है एप्लीकेशन के अंदर से ही आएंगी। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ आप लोगों से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना।